आज 28 तारीक को बड़ी सुनवाई होने वाली थी देट क्यों टल गया डेट इसलिए टल गया क्योंकि स्टेट ऑफ तमिल नाडू ने टाइम लिया है कि उनको जो एनसे पे हमने अमेंडमन करी हमनी प्रेटिशन हमने अमेंड करी है उस पर उनको रिप्लाइक के लिए और समय ही चाहिए और समय की जोरवत है और समय की तारी organizing होता रहे कंवान नयाइक की बात होगी नयाइक की बात ही हुए है 21 को भी तो अभी भी होगी और मेरा मानना यह कि एट में को फैसला हो जाएगा बिहार के बहुत सारे सब को अपना आइडियल मानते हैं वह चाह रहे हैं कि मनिश को जल्द बहार निकले क्या उनको क्या संदेश देना चाहिए अब जैसे पूरा चलता है प्रोसीजर को तो हम नहीं ताप कर आगे जा सकते तो जैसे ही प्रोसीजर एक बार कंप्लीट हो जाएगा फिर चीज़े बहतर हो जाएगा और बात क्लियर कीजिए मैं आज कोई चर्चा नहीं हुए आज सिर्फ इतनी ही चर्चा हुई कि स्टेट अब नादू ने वक्त लिया है तू-फाइल रिप्लाइब क्लियर कीजिए बहुत सारे लोग कह रहा है कि मैं मनिश कष्षभ पत्रकार कुछ लोग कह रहा है नेता कुछ लोग कह रहा है यूटूबर है अखिर मनीश कषभ है कौन मनीश कषभ आप जैसे हम जैसे आम आदम क्योंकि यह चीज़े हमारी है नहीं मेरा काम है वकालत काम करना आपका ज़र्नलिजम करना हम दोनों अपना बहतर बहतर काम करें तो हो जाएगा एक सवाल है जब इतना वरा रासुका लगा दिया गया तो नहीं लग रहा है कि टाइम और टाइम पिडिये और ज्यादा चाह र हें क्या चुनोति परिशान है सब लोग परिशान है वो वेट करें वो रहें उनके भाई है परिशान ही है सब सबक्राइब करें तो परिशनार को जाएगा जो परसनल वकील है और आप है क्या तेयारिया रहेगी आठ तरीका कोई परसनल वकील नहीं है वकील आदित्या देशवाल है और तयारी हमारी पूरी है अब जब 8 में को हम तो आज भी तयार थे आज अनफॉर्चुनेटली अब नहीं आया मैटर उनना टाइम ले लिया तो एट में को हमें लगता है कि यह हो जाएगा केस मर्च को लेकर क्लब क करने को लेकर आज कोई लिए आज सिर्फ समय लिया है उन्होंने आठ तारिक तक का ताकि वह अपना रिप्लाइ जो है वो टाइम से फाइल कर सकते हैं तो इसलिए अब 8 में की देट नेक्स्ट रखी है एक में क्वेस्टन आ रहा है कि हमारे पास कई ओडियंस के मेल्स हैं म देखिए में वकील का आप सबको बताइए में वकील आदित्या देशवाल है उनके साथ मैं हूं मेरा नाम रिदा मरोडा है और हमारे जो एओर हैं एड़ोकेट रिकॉर्ड वो अननता प्रसाद मिश्रा है तो हम तीनों ने मिलकर ही यह मैटर फॉर्स्ट एप्रिल को ही फा में देवन से हम ही मनीश कश्यप का मैटर कर रहे हैं और हम ही उसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो मैं आपके माधियम से भी क्लियर कर देना चाहती हूं कि बहुत सारे एड़ोकेट जो भी कुछ भी कह रहा है आपको अगर कोई भी चीज माननी है पहले वेरिफाय कर लीज सोचल मीडिया पर की तमिलादू सरकार ने बोला है कि हमेले से नहीं हटाएंगे और नहीं कुछ होड़ने वाले हैं नहीं यह देखिए ऐसा कुछ नहीं हुआ है कि क्योंकि मैटर सुबा से जब टेक भी नहीं हुआ तो यह सब बाते बहुत ही बेफ़जूल की बाते हैं य उन्होंने अभी जब हमने लंच टाइम पर मेंशन करा तो उन्होंने कहा कि हमें रिप्लाइ फाइल करने के लिए टाइम चाहिए बस तो हम भी मनीश जी के साथ करी रहे हैं ऐसा कुछ निया कि उनको और ज्यादा वेट करना पड़ेगा बस थोड़ा सा और इतना सा वेट क चाहिए उनको चाहिए अट टमिल नादू को रिप्लाइ फाइल करने के लिए कि चीजों पर थोड़ाट समय चाहिए आज का देखा जाए तो मनीश का सब का क्लबिंग की बात की जाए एन से की बात की जाए आज जो चर्चा है एन से पर होने वाली थी चुक्ए बहुत को लोग रिपलाई कर चुके हैं हमें प्रेटिशन करने के लिए कहा था हमने उस तरीके से अमेंड कर दी है उनको भेच दी भी है अब हम एनसे पर ही वो जो रिपलाई करना चाहते हैं उसी के अंतसार कर रहे हैं आज मनित सिंग भी अज ख़रा हुए थे शायद आप लोग मन करवा सके पर उन चीजों को कोई फाइदा नहीं था कि स्टेट आफ तमिन नाडू ने समय ले लिए समय ले लिए इसी कान सुनवाई नहीं हो पई आठ तायू को नाया डेट मिला है जिए उस दिन को लेकर यही आस लगाएं कि मैटर जैसे हम आस लगाए बैठे हैं आप ल क्या थी आप लोगों की जो भी वह एनसे से रिप्लाइ लेकर आते हम उसको रिबर्ट करते हम उसके हम देखते कि उन्होंने ऐसा क्या मैंशन किया है जो हमारी साइट से हमने वह चूक करी है तो अभी आज और रफ्लाइं नहीं मिला है तो उस पर हमने कोई नहीं कर रहा है बाकी तैयारी हमारी डेवन से यही है कि F.I.R. क्लब हो जाए और N.S.A. हट जाए बार बार मनीश कसव के चाहने वाले कमेंट करें कि आखिर कब तक मनीश कसव को थोड़ा सा रहाद मिल जाए कितना मतलब कहीं न कहीं सोचने वाली बात है और N.S.A. पे भी चर्चा होगी उस दिन N.S.A. पे और क्लबिंग पे दोनों पे चर्चा होगी जो पूरी प्रटेशन ने उस पे चर्चा होगी यह केस मर्च को लेकर क्लब करने को लेकर आज कोई बात नहीं आज सिर्फ समय लिया है उन्होंने आठ तारिक तक का ताकि वो अपना रिप्लाइ जो है वो टाइम से एनसे पर फाइल कर सकते हैं